साहित्य समाज का दरपण है, बहुत बार आपने पढ़ा, सुना या लिखा होगा, यानि साहित्य वो दिखाता है जो समाज में घटता है लेकिन साहित्यकार का गाउं सरकार के दावों की हकीकत है, ये कोई नहीं बताता बिहार का मुजफरपुर और वहाँ बेनिपुर गाउं, जहां कलम के जादुगर कहे गए राम रिक्ष बेनिपुरी का जन्म हुआ उस एतिहा से गाउं के सरकारी स्कूल का हाल देखिए और सोचिए सुशासन कैसा जमीन पर बोरा बिजहा कर, बैक की जगा जोला और बोरा खोल कर, कौपी किताब निकालते हैं ये बच्चे किसी साधारण गाउं के नहीं ये उस गाउं के बच्चे हैं जिस गाउं में देश के बड़े साहितिकार राम रिक्ष बेनिपुरी का जन्म हुआ ये उस गाउं के बच्चे हैं जहां जन्म लेने के बाद राम रिक्ष बेनिपुरी ने कलम से क्रांती की बिहार में मुजफरपुर के उसी बेनिपुर गाउं में आपको राम रिक्ष बेनिपुरी के एक प्रतिमा तो दिख जाएगी लेकिन जिने कलम का जादूगर कहा गया, उनके अपने गाउं में बच्चों के लिए ना पक्ता स्कूल मिलेगा, ना स्कूल के भीतर बेंच या मेज मिलेगी, ना बच्चों के लिए स्कूल ड्रेस मिलेगी, ना बच्चों के पास बैग मिलेगा क्योंकि सुशासन की राज में देश के प्रसिद्ध साहित्पिकार के गाउ में बच्चे आज भी ऐसे स्कूल में पढ़ते हैं जिसे जोपड़ी ही कहना सही होगा मकान नहीं है भवन नहीं है जिससे बच्चे को बैठाने में बड़ी कठिनाई होती है जो बच्चे आधिक और अधिक होते हैं तो हम एक जगाव वहां आगे एक शिक्षिका है रिटायर शिक्षा भी भाग से उनहीं के दरवाजे के आगे चोटा-चोटा पेर है पौधा है उसके नीचे बैठा करके कलास लेते हैं बाद बाकी इसमें ले रहे हैं वहां ले रहे हैं उधर यहीं दो है और सोचाले नहीं है जिसके लिए यहां महिलाएं तीन सिक्षिका है और खास करके शिक्ष्टू येट की जो बचिया है उनको काफी कठनाई होती है सोचाले वही जिस गाउं से एक विचारक, चिंतक, ग्रांतिकारी, कलम के निर्भीक योधा ने अपना जीवन चुरू किया, उसी गाउं में सरकार और सरकारी वेवस्था की लिजली जी अवेवस्था का नतीजा आपके सामने है.